और मेरा तो ये सुझाव है कि चाहे वो shivpal yadav हों, चाहे वो कोई बड़े नेता हों, अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक अपने ऑर्डर में साफ-साफ कहा है कि जो आपराधिक मामले हैं, अगर उन पे कोई टीवी चैनल के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से अगर कोई टिप्पणी करता है तो वो कोर्ट की अवमानना माना जाएगा। तो मेरा सुझाव है कि कम से कम इन सब मामलों में टिप्पणी करने से बचना चाहिए। कहता है कि हाई कोर्ट अगर किसी को सज़ा अगर दे रहा है तो वो वाकई आपराधिक है, और किसी अपराधी के लिए इस तरीके के भाषा बोलना कि हम मुख्यमंत्री जी से जाके बात करेंगे, तो ये इनका अपना अधिकार है, ये जाके मुख्यमंत्री जी से बात करें, प्रधानमंत्री जी से बात करें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस मामले में कोई अपराधी की कोई बात को सुनेगा भी।
हमारे साथ मौजूद हैं आकाश सक्सेना जी, भाजपा के नेता हैं, आजम खान के खिलाफ चुनाव भी लड़े थे और आजम खान के खिलाफ उन्होंने 80 से ज़्यादा मुकदमे भी कराए हैं। काफ़ी मुकदमों में वो निगरानी भी कर रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं। जिस हिसाब से शिवपाल मिलने गए आजम खान से, जयंत चौधरी आए, क्या लगता है, उनसे बात करते हैं। जी आकाश जी, आप बताइए क्या लग रहा है आपको?
देखिए, आज का जो ये सिनेरियो है, मुझे ये सारा एक प्लान सारा लगता है, क्योंकि आजम खान ने हमेशा, चाहे वो अपने छात्र जीवन से लेके और आज तक ढाई साल से अगर बंद भी हैं, तो किसी न किसी मुद्दे को वो पकड़कर सुर्खियां बटोरने में वो माहिर हैं। तो आज जितने भी जो ये मामले सारे हैं, सिर्फ सुर्खियां बटोरने के लिए हैं, बाकी न्यायपालिका में सारे मामले चल रहे हैं। और मेरा तो ये सुझाव है कि चाहे वो shivpal yadav हों, चाहे वो कोई बड़े नेता हों, अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक अपने ऑर्डर में साफ-साफ कहा है कि जो आपराधिक मामले हैं, अगर उन पे कोई टीवी चैनल के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से अगर कोई टिप्पणी करता है तो वो कोर्ट की अवमानना माना जाएगा। तो मेरा सुझाव है कि कम से कम इन सब मामलों में टिप्पणी करने से बचना चाहिए।
जिस हिसाब से शिवपाल मिलने मिले और बाहर आके उन्होंने कहा कि नेताजी को भी उनके लिए धरना करना चाहिए था, आजम के फेवर में आते नज़र आ रहे हैं, तो उस बयान को आप किस नज़र देख रहे हैं? क्योंकि 80 से ज़्यादा मुकदमे आपने कराए हैं, तो क्या लग रहा है?
देखिए, मुकदमे जो मैंने जो लिखवाए हैं वो सिर्फ एक सच्चाई है, जो रामपुर की जनता का जो दर्द था, जो कि दर्द जो पिछले कई सालों से जो छुपा हुआ था, मैंने सिर्फ उसको बाहर लाने का काम किया। सच्चाई को मैं बाहर लाया और मेरी सच्चाई को देखकर सारे मामलों में जांच हुई और जांच होने के बाद ही सारे मुकदमे लिखे गए। और जिसमें से जो महत्वपूर्ण मुकदमा था उसमें अब्दुल्ला आज़म को उसकी विधायकी को छीना भी गया। हाई कोर्ट से जिस तरीके का फैसला आया था वो अपने आप में ऐतिहासिक था। हिंदुस्तान में अगर देखा जाए तो 14-15 लोग ऐसे हैं जिनकी विधायकी को छीना गया है, तो उसमें से ये परिवार एक इसलिए अहम माना जाता है कि हाई कोर्ट अगर किसी को सज़ा अगर दे रहा है तो वो वाकई आपराधिक है, और किसी अपराधी के लिए इस तरीके के भाषा बोलना कि हम मुख्यमंत्री जी से जाके बात करेंगे, तो ये इनका अपना अधिकार है, ये जाके मुख्यमंत्री जी से बात करें, प्रधानमंत्री जी से बात करें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस मामले में कोई अपराधी की कोई बात को सुनेगा भी, क्योंकि सारे मामले न्यायपालिका में हैं और न्यायपालिका अपना काम कर रही है। और मुझे पूरा विश्वास है न्यायपालिका पर कि इस मामलों में जो एक अपराधी के साथ सलूक होता है वो सलूक वैसा ही होगा।
जिस तरीके से माहौल बन रहा है इस वक्त आजम खान को लेके, पूरा रामपुर जो है पॉलिटिकल राजधानी बनी जा रही है, जयंत चौधरी आ रहे हैं, ओवैसी जो है वो कर रहे हैं, तो इन, इन, इन बातों को लेके क्या मुकदमों पे कितना असर पड़ने वाला है?
देखिए, सारे मुकदमे पेपर एविडेंस के आधार पर हैं। मुकदमों की जो कार्रवाई है वो लगातार चल रही है, गवाहियाँ चल रही हैं। इसके अलावा जो चीज़ें हैं उसमें जो ज़रूरी हैं वो सब अपने जो अपनी गति से सब कुछ चल रहा है। और जहाँ तक जो ये राजनीतिक, जैसे मैंने आपसे पहले कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि इनके बारे में टिप्पणी करना भी अब गलत है, तो ये सब चीज़ों बचना चाहिए। और मैं बहुत बारीकी से मैं इन चीज़ों को बहुत स्टडी कर रहा हूँ और मैं ये देख रहा हूँ कि जो जो इन भाषा का उपयोग कर रहा है और जो ऐसी बातें बोल रहा है जिससे मेरे मुकदमों पर फ़र्क पड़ सकता है, तो मैं उसको बहुत स्टडी करके मैं उसमें आगे की कार्रवाई करवाऊँगा।
आकाश जी, कौन कौन से मुकदमे आपने महत्वपूर्ण कराए थे, वो कौन कौन से ऐसे मुकदमे?
देखिए, जो मुकदमे हैं वो सबसे जो जिसमें अब्दुल्ला आज़म की विधायकी गई है उसमें जन्म प्रमाण पत्र का जो मुकदमा वो सबसे अहम है, पैन कार्ड का मुकदमा है, पासपोर्ट का है, शत्रु संपत्ति का है और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे मुकदमे हैं जिसमें आज़म ने जो जिस तरीके से जो डूंगरपुर में जो गरीबों के घर तोड़े थे, उनके घरों में रातों रात उनकी जो वहाँ पर चीज़ें जो गायब हुई थी, तो बहुत सारे मुकदमे संगीन हैं जिसमें मुझे लगता है न्यायपालिका अपना काम करेगी उसमें।
तो आप अपने मुकदमों को लेकर कितना भरोसा रखते?
मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि ये आकाश सक्सेना आज़म को पाताल तक नहीं छोड़ेगा। रामपुर के गरीबों के, रामपुर के मुसलमानों पर जो जुल्म हुए थे आज़म के, उनका चुन चुन के बदला लिया जाएगा और हर चीज़ कानून के दायरे में होगी। ये मेरा विश्वास मैं आपको दिलाना चाहता हूँ।
हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। तो हमारे साथ ही मौजूद थे आकाश सक्सेना, रामपुर से आमिर खान, UP Tak.